हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक FARM House के बारे में बताऊंगा जो कि सेल के लिए अवेलेबल है। ये FARM House Jagatpura से मात्र 15 मिनट की दूरी पर है और ये यहाँ से चालू होता है। एक छोटा गेट ये है, अपन बड़े गेट से एंटर करेंगे। जगतपुरा से पंद्रह मिनट की दूरी पर है। एक कानोता से सामरिया को एक 200 फुट का रोड जा रहा है। उस रोड से मात्र 150 से 200 मीटर ये अंदर है। ये डामर का रोड है। ये लगभग 40 फुट चौड़ा सड़क है और ये FARM House की मेन एंट्री है। अपन अंदर चलते हैं और बाकी डिटेल्स जानते हैं। ये FARM House लगभग साढ़े तीन बीघा में फैला हुआ है और सबसे पहले ये पार्ट है, इसमें इसमें हमने गेहूं की खेती कर रखी है। इधर हमने कंपोजिट खाद बनाने का कुछ जुगाड़ किया हुआ है। जगतपुरा से मात्र 15 मिनट की दूरी पर है। अगर किसी का घर जगतपुरा, मालवीय नगर या आसपास के एरिया में है तो उसके लिए बहुत ही ये उपयुक्त FARM House है और लोकेशन बहुत अच्छी है। 200 फुट रोड से मात्र 5 मिनट की दूरी पर है। ये छोटे गेट्स के अंदर ये पूरा लॉन बना हुआ है। अभी लॉन को डेवलप कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की हमने घास लगा रखी है इसमें। आपको मैं दिखाता हूँ। चारों तरफ बाउंड्री हो रखी है, पाँच पाँच फुट की बाउंड्री है। उसके ऊपर तीन फुट की तारबंदी कर की हुई है और ड्रिप इरिगेशन सिस्टम से सिंचाई हो रही है। चारों तरफ बाउंड्री है, मजबूत बाउंड्री की हुई है। आप अपनी फैमिली के साथ सैटरडे संडे यहाँ पे आराम से एंजॉय कर सकते हो। बाकी सेकंड होम के लिए बहुत ही बढ़िया जगह है और इससे 200 फुट रोड से एक डेढ़ किलोमीटर पहले तक बढ़िया रिहायशी कॉलोनियाँ कटी हुई है और काफ़ी लोग उनमें रह रहे हैं। तो आने वाले समय में इसका फ्यूचर वैसे भी ब्राइट है, अभी भी ब्राइट है, पर आने वाले समय में और भी ब्राइट है।
यहाँ पे हमने लगभग 500 के करीब पेड़ भी लगा रखे हैं, जिसमें जामुन है, आंवला है, अमरूद है, सीताफल है। ये देखो, बीच बीच में पेड़ों के बीच में हमने टमाटर की खेती अभी चालू करी है, पॉली फार्मिंग जिसे बोलते हैं। आम के भी बहुत अच्छे अच्छे पौधे हैं। सारे जो पौधे हैं वो अलग अलग राज्यों से लाए हुए हैं। अमरूद उत्तर प्रदेश से लाया गया है, आम गुजरात से लाए गए हैं, संतरा है, नींबू है, नाना प्रकार के पौधे इसमें लगा रखे हैं हमने। वो लास्ट में कुछ कमरे भी बने हुए हैं, पर वो टीन शेड वाले हैं, वैसे मजबूत कमरे नहीं है, पक्के कमरे जिसको बोलते हैं। और सामान वामान रखने के लिए तीन कमरे हैं, एक रसोई है, दो टॉयलेट बाथरूम है। ये एक फैमिली के लिए मिनी स्विमिंग पूल भी बना हुआ है। इसको डेवलप करो तो और भी अच्छा रहेगा, वैसे अभी भी डेवलप है। और ये हमने एक फ़िश पॉन्ड बना रखा है। ये लगभग 20 बाई डेढ़ सौ फुट का फ़िश पॉन्ड है। इसमें बहुत तरह की मछलियाँ हमने डाल रखी है, गोल्डन फ़िश, कटला, रोहू, और बहुत ही बढ़िया इसमें पैदावार है फिशरीज़ में। लगभग चार पाँच लाख की मछलियाँ तो बेच चुके हैं पिछले एक साल में। बोरिंग किया हुआ है, उसके अंदर आराम से आठ से नौ नोज़ल जो है फव्वारे के चलते हैं, पर क्योंकि हमने वाटर सेविंग टेक्निक से खेती कर रखी है तो पूरे खेत में पानी की कोई समस्या है नहीं। इसकी लोकेशन मतलब बहुत बढ़िया है। सामरिया कानोता जो लिंक रोड है 200 फुट का, उससे मात्र 150 से 200 फुट 200 मीटर की दूरी पर ही ये FARM House स्थित है। आने के लिए प्रॉपर वे है। जगतपुरा से आपको बस 15 मिनट लगेंगे। लोकेशन वाइज तो बिल्कुल ये ख़रीदने जैसा है। ये खरगोश और मुर्गा मुर्गियों के लिए एक घर बना हुआ है, इसमें देसी मुर्गा मुर्गी पाल रखे हैं। मतलब प्रॉपर आपको FARM House की फीलिंग आती है। एक मुर्गा है, छह मुर्गी है, तीन चार खरगोश है। मतलब एक जो प्रॉपर जो होना चाहिए FARM House वो ये है। टमाटर की खेती की हुई है, अभी दस पंद्रह दिन बाद में इसमें से टमाटर आने लग जाएंगे। आपको एक ओवरलुक दे देता हूँ मैं।
और आप देखिए पूरा बहुत ही सुंदर नज़ारा। आने के बाद में जाने का दिल नहीं करता है। ये पूरे खंभों पे हमने स्ट्रीट लाइट लगा रखी है। रात को आप इनको जला दो तो बिल्कुल चारों तरफ रोशनी रहती है। चलो फ्रेंड, अगर किसी को ये लेना हो तो मुझे नीचे कमेंट करो। लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दूंगा। अगर किसी को लेने की इच्छा हो तो नीचे कमेंट्स में मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो फ्रेंड्स, बाय।